हाँ जी फ्रेंड्स, क्या हाल चाल? Welcome with kritika Saw. तो गाइस, जैसा कि आप सब जानते हैं कि कल थी ईद एंड ईद की फेस्टिवल ख़त्म हो जाने के बाद जनाब का ईद का व्लॉग आ ही गया, जो कि हमेशा से मेन कंटेंट जनाब छीनते आए हैं। लेकिन मुझे चबूतरा का समझ नहीं आया कि चलो इस बार चबूतरा ईद पे अपने प्यारे से मायके में तो थी नहीं, वो तो थी तो ससुराल में ना, तो उसको तो ईद का व्लॉग डाल देना चाहिए। चलो मैडम को हक नहीं है because content पहले जनाब लेंगे, तो मैडम ने व्लॉग नहीं डाला। लेकिन चबूतरा तो अपने होम टाउन मौदा पहुंच गई है, तो वहाँ पे तो अलग कंटेंट होगा, तो चबूतरा चाहती तो व्लॉग तो डाल सकती थी। जबकि चबूतरा जनाब एंड मैडम से कुछ ज़्यादा ही सिंसियर रहती है व्लॉग के मामले में, मतलब रेगुलर व्लॉग्स उसको डालना ही रहता है, चाहे कुछ भी हो जाए, दुनिया ऊपर से नीचे क्यों ना हो जाए, चबूतरा को कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो व्लॉग अपना कंटिन्यू करती रहती है। तो इतना बड़ा ईद का फेस्टिवल था, उसके बावजूद चबूतरा ने अभी तक कोई व्लॉग नहीं डाला, कोई क्या अपने ईद का व्लॉग नहीं डाला। बताओ ऐसा कैसे हो सकता है? तो हो सकता है कि जनाब की परमिशन नहीं होगी कि चाहे तुम मुंबई में रहो चाहे मौदा में रहो, जब तक मैं ईद का व्लॉग नहीं डाल लूँगा तब तक कोई नहीं डाल सकता। तो जनाब का जो खौफ है, जो डर है, वो मुंबई से मौदा तक पहुंच चुका है, इसी वजह से चबूतरा ने व्लॉग नहीं डाला। तो खैर ये तो बात हो गई इनके ईद के व्लॉग की, लेकिन आज का ये पॉडकास्ट मैं इनके ईद के व्लॉग के ऊपर पे नहीं बना रही, बल्कि उससे पहले के व्लॉग के ऊपर बना रही हूँ। Because इनका पहले का जो व्लॉग था उसके ऊपर I know कि मुझे पहले ही बना लेना चाहिए था, लेकिन आप लोगों को शायद पता होगा कि हमारे हिंदू में भी एक बहुत बड़ा फेस्टिवल अभी आने वाला है जिसे हम रामनवमी कहते हैं। तो उस वजह से मैं थोड़ी सी बिज़ी हूँ घर पर, इस वजह से क्या हो रहा है कि मैं प्रॉपर पॉडकास्ट शूट नहीं कर पा रही हूँ रेगुलर। लेकिन मैंने जब व्लॉग देखा तो मुझे लगा कि नहीं, ईद का व्लॉग हम बाद में उसके ऊपर पॉडकास्ट बनाएंगे, पहले इस पे पॉडकास्ट बनाना ज़रूरी है, क्योंकि जनाब ने अपने लास्ट वाले व्लॉग में ना इतनी नौटंकियाँ दिखाई है, इतने झूठ दिखाए हैं जिसकी कोई सीमा ही नहीं है। इनको आप कितना भी समझा लो ना कि इस टाइम पे रमज़ान के महीने पे आप झूठ मत बोलो, गलत चीज़ें मत करो, वरना आपको भी गुनाह पड़ेगा, इन्हें कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। इनको जो करना होता है ये वही किए जाते हैं, किए जाते हैं। एंड लास्ट वाले व्लॉग में, सॉरी लास्ट सेकंड वाले व्लॉग में जनाब ने तो व्लॉग स्टार्ट करते के साथ सबसे बड़ा झूठ बोला एंड इतनी अटपटी चीज़ दिखाई व्लॉग में। मतलब अगर आप हेल्प कर भी रहे हो, आप किसी की मदद कर भी रहे हो, हम लोग क्या करते हैं, हम लोग अगर किसी को कुछ खिलाते हैं, कुछ देते हैं, कुछ डोनेशन करते हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि उसको चिल्ला चिल्ला करके पूरी दुनिया को बताना है कि देखो आज मैंने डोनेशन किया, आज मैंने इसे ये गिफ्ट दिया, आज मैंने उसे वो गिफ्ट दिया। ज़रूरी नहीं है। आप कर रहे हो अपने मन की शांति के लिए, ऊपर वाला देख रहा है, आपको जो पुण्य मिलेगा वो ऊपर वाला देगा।
धरती के इंसान तो दे नहीं सकते। लेकिन इनको क्या है ना कि इनको हर हाल में व्लॉग में दिखाना ही दिखाना है। Janaab ने जब व्लॉग स्टार्ट किया ना तो उनका एक कन्वर्सेशन चल रहा था ज़ोमैटो वाले भैया से। वो ज़ोमैटो वाले भैया को एड्रेस बता रहे थे। क्यों? क्योंकि Janaab एंड मैडम सुबह सुबह इफ़ सुबह सुबह का उनका जो सहरी टाइम होता है खाने पीने का, वो वो भिजवा रहे थे बच्चों को जिनके पास में मतलब उतना फिनेंशियली वो उस कंडीशन पे नहीं है, फिर भी फास्ट रखते हैं, रोज़ा रखते हैं। तो ये क्या कर रहे थे, ज़ोमैटो वाले भैया को एड्रेस बता रहे थे। इस चीज़ को मैडम ने कैप्चर किया एंड मैडम ने ये भी बोला कि हम पर डे ये काम करते हैं। पर डे सुबह सुबह शोएब को फ़ोन आ जाता है एंड वो एड्रेस बताते रहते हैं कि आप यहाँ नहीं, आप वहाँ जाओ, आप वहाँ नहीं, वहाँ जाओ, आप गलत जगह चले गए, आप गलत जगह चले गए, आप ऐसे चले गए, आप वैसे चले गए। मतलब आप सोचो इनका झूठ, मुझे ये समझ नहीं आता कि सुबह पाँच बजे कौन सा होटल खोल करके रखता है जो ज़ोमैटो को अलाउ करता है कि आप सुबह सुबह चार बजे पाँच बजे आओ, आकर के हमसे फूड लो एंड फिर उस फूड को सप्लाई करो। जहाँ तक मुझे नॉलेज है, जहाँ तक मुझे पता है कि ज़ोमैटो से ऑर्डर करने के लिए जो टाइमिंग होती है वो दस बजे की बात की होती है, यानी सुबह मॉर्निंग मॉर्निंग दस बजे के बाद से वो लोग डिलीवरी स्टार्ट करते हैं। बहुत हो गया तो अब मैं उससे पहले भी अगर ले लूँ तो मैक्स मतलब बहुत भी ले लूँ तो चलो आठ बजे से स्टार्ट करते होंगे, लेकिन सुबह चार बजे कौन करता है? एंड इनका सहरी का टाइम तो सुबह चार से पाँच का ही होता है। उस समय में ये लोग चाय पी रहे हैं एंड बोल रहे हैं कि मैं ज़ोमैटो वाले भैया को बोल रहा हूँ कि आप जा कर के यहाँ पे डिलीवर करो, वहाँ पे डिलीवर करो। पहली बात तो हम जान नहीं रहे हैं कि रियली में ऐसा है कि नहीं है। अगर आप सामने से कुछ देते, अपने हाथ से दान पुण्य करते, तो वो आप व्लॉग में शूट करते तो वो हमें दिखता कि हाँ Janaab दान कर रहे हैं, अपने हाथ से खाना दे रहे हैं। यहाँ तो आपने एकदम एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया एंड बहुत अच्छे से ज़ोमैटो का यूज़ कर करके वहाँ पे खाना भिजवाया, जो कि हमें ऑनेस्टली नहीं पता कि आप रियली में भिजवा रहे हो या नहीं। एंड अगर भिजवा भी रहे हो तो सुबह पाँच बजे चार बजे कौन सा ज़ोमैटो अलाउ करता है कि हाँ मैं खाना इस होटल से भिजवा दूँगा उस जगह पे। तो सबसे पहला झूठ तो इनका व्लॉग स्टार्ट होते के साथ ही समझ में आ गया। मतलब कितने दोगले इंसान हैं ये लोग कि झूठ के चक्कर में कुछ भी दिखा देंगे, अपने आप को महान साबित करने के चक्कर में कुछ भी दिखा दो, लोग तो बेवकूफ़ है ही, बेवकूफ़ बन जाएंगे एंड ये लोग अपना रोटी सेकते रह जाएंगे। मतलब हद है। अगर आपको दान पुण्य भी करना है तो उसके लिए भी एफ़र्ट्स नहीं डालने। जिस तरह से Janaab अपने vlog में एफ़र्ट्स नहीं डालते ना, दिल को दिल लगी ना लगे, दिल को दिल लगी ना लगे, सिर्फ लगा देते हैं, उसी तरह से ये vlog बनाने में भी एफ़र्ट्स नहीं डालते, पुण्य कमाने के लिए भी इनको एफ़र्ट्स नहीं डालना है, वो भी एकदम ऑटोमेटिक हो जाए।
जितनी एडवांस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके हो जाए उतना अच्छा है। और झूठ तो खैर भर भर के, ताकि अंधे लोग, बेवकूफ़ लोग बेवकूफ़ बनते रहें एंड इनकी रोटियां सिकती रहें। इन सब के अलावा एक बात मुझे और अजीब लगी कि Janaab ने जो लास्ट अपना रमज़ान का रोज़ा दिखाया था, इनका जो लास्ट रमज़ान था उसका जो व्लॉग Janaab ने डाला, उस पर इन्होंने अलग से एक ड्रेस सिलवाया था अपना रेहान का एंड रूहान का। तो मुझे ये बात समझ नहीं आई कि सिर्फ लड़कों के लिए ही अलग से कपड़े क्यों बने, लड़कियों के लिए क्यों ना बने। आई I mean mean, ऐसा तो नहीं ना कि सिर्फ इनका ही लास्ट रोज़ा था, इनका ही लास्ट रमज़ान था, रमज़ान जो भी ये लोग बोलते हैं वो लास्ट था, चांद मुबारक जो ये लोग चांद देखते हैं वो लास्ट वाला जो रोज़ा था, ऐसा तो नहीं कि सिर्फ लड़कों का ही था ना, लड़कियों के लिए भी तो था। कपड़े ख़रीदने सब एक साथ गए थे। Janaab ने बोला भी कि कल हम लोग जो कपड़े ख़रीदने गए थे उस टाइम पे हम लोगों ने ये कुर्ता का ड्रेस ख़रीदवाया एंड फिर हम लोगों ने इसे सिलवा करके पहना। तो लड़कियों के लिए क्यों नहीं ख़रीदा? एंड लड़कियों में है कौन, सिर्फ रिज़ा ही तो है। अगर मान लो आप बच्चे को कह रहे हो कि हाँ चलो सिर्फ बच्चों के लिए ये चीज़ है, तो बच्चे तो उस घर में सिर्फ रिज़ा ही है, लड़की में तो सिर्फ उसका भी अगर अलग से एक कपड़ा आ जाता तो कौन सा नुकसान हो जाता। तो यहाँ क्या है, सिर्फ और सिर्फ लड़कों को इम्पोर्टेंस दी जाती है, लड़कियों की कोई वैल्यू ही नहीं है। जब आप रेहान के लिए ड्रेस अलग से सिलवा सकते हो, उसका फ़ोटो क्लिक करवा करके सोशल मीडिया पे डाल सकते हो, तो फिर रिज़ा को क्यों वहाँ से साइड कर दिया, रिज़ा को भी क्यों नहीं इन्वॉल्व किया? तो रिज़ा सिर्फ और सिर्फ इनके लिए केक बनाने के लिए है, पिक्चर्स क्लिक करने के लिए है एंड इनका वीडियो शूट करने के लिए है। बस इन सब चीज़ों के लिए अगर किसी की हेल्प चाहिए तो वो रिज़ा कर देगी। ये Janaab एंड मैडम के लिए। एंड जब चबूतरा आती तो वो तो अपने कपड़े, अपना सामान सब कुछ इससे पैक करवाती है, सब कुछ इससे इसको कहती है कि तुम सरिया दो, सही कर दो, मतलब जगह पे रख दो, ये सब कुछ काम रिज़ा का ही होता है फॉर चबूतरा। एंड Janaab एंड मैडम के लिए पिक्चर्स क्लिक करना, रील्स शूट करना, ये सब काम रिज़ा का होता है। तो रिज़ा बस इसीलिए है घर पे। लेकिन एक स्पेशल अटेंशन जो होता है जिस तरह से रेहान को दी जाती है वैसा रिज़ा को नहीं दिया जाता। तो इनके घर पे ना ये लड़का लड़की वाला सिस्टम शुरू से चला आ रहा है कि लड़कों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है एंड लड़कियों को बिल्कुल भी इंपॉर्टेंस नहीं देना है। तो यही मेनली दो टॉपिक्स थे मुझे जो लगा कि मैं स्पेशली डिस्कस करूं अपने इस वाले पॉडकास्ट में। एंड इनके ईद वाले vlog पे तो मैं नेक्स्ट पॉडकास्ट ज़रूर बहुत जल्द शूट करके आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करूंगी। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। आज का ये पॉडकास्ट हम यहीं पर एंड करते हैं। बहुत जल्द मिलूंगी एक नए पॉडकास्ट पे। सो गाइज़, आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको आज का पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। एंड अगर चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Have a nice.